काहलगावा विधान सवा के लिए अंतिम दिन दस लोगों ने किया नामंकन पूर्भ भाजपा जिला द्यक्ट लीना सिना तथा भागलपूर सांचत अजय मंडल के भाई अनुज मंडल ने उमिद्वारी ठोक सीट को बनाया दिल्चास्प काहलगाव 155 विधान सवा चेतर के लिए पर्थम चरण के नामंकन प्रक्रिया के अंतिम दिन बाजपा के पूर्भ जिला द्यक्ट लीना सिना तथा भागलपूर सांचत अजय मंडल के भाई अनुज मंडल सहित कुल 10 लोगों ने अपना नामंकन दाखिल किया बतादें की बुद्बार को भी पांच उमिदबार ने अपना नामंकन कराया था नामंकन पत्र दाखिल करने बालों में भारतिय जनक्रामती दल, डेमोक्रेटिब के रामचंदर मंडल, भारतिय सब लोग पार्टी के गुलाम अमद, बियस्पी के क्रिसन कुमार मंडल, एनस्पी के अनुज कुमार मंडल, दपुल्रल्स पार्टी के बिजे कुमार निर्दलिये के रूप में बोला हरीजन लीना शिना सदानन सिंग मेहंदर ताती ने अपनी अपनी उमिदवारी ठोकी साथी विजेपी के पवन यादव ने तीसरे सीट में आज फिर अपना नामंकन पत्र दाकिल किया बतादे कि पवन यादव ने बुद्वार को भी दो अजे मंडल के छोटे भाई हैं जिन्होंने एंसीपी से अपना नामंकन दाखिल किया है वहीं लीना शिना भाजबा के पुर्व जिला द्यक्च रही हैं साथी काहलगाउं पुर्वी छेतर से जिला परिशत की सदस्या भी हैं जिसने निर्दलिये प्रत्यासी के रूप में अपनी उमिदबारी ठोक कर काहलगाउं विदान सबाद सीट को दिल्चस्प बना दिया है नामंकन पत्र दाखिल करने के बाद पत्तकारों से बात करते हुए लीना शिना ने कहा कि पिछले 15 वर्सों से सेवा कर रही थी मैंने जनपरती निदियों के रूप में कई काम किये हैं पूरा विश्वास था कि पार्टी उनके कामों को देखते हुए उन्हें यहां से टिकर देगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ इसलिए निर्दलिय उमिदबार बनकर चुनावी मैदान में अपना किस्मत अजमानी का फैसला किया है मैं भारती जनता पार्टी की पिछले 15 वर्षों से सेवा कर रही हूँ उसके बावजूद भी मुझे बहुत उम्मीद थी मैं पिछले कई दिनों से लगातार संगश कर रही हूँ पार्टी की सेवा करते हुए तो इस बार सोचा था मैंने कि मुझे यहां काहलगाओं की जन पार्टी यह तो मैं नहीं जानती क्योंकि मेरे आदर्श अदर्णिया नरेंद्र मोदी जी है मैं उनके आदर्शों पर चलती हूँ उनकी विचारदारा को और भातियंता पार्टी के साथ कदम से कदम मिला करके मैं काम करती रही और उनकी आदर्शों का पालन किया मुझे मंत्री जी मेरे आदर्श हैं और आगे भी रहेंगे लेकिन बाटी के कुछ शीर्षिनेत्रित्व में ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो किसी व्यक्ति विशेश को देख करके या कुछ और क्या कारण रहे वो मुझे पता नहीं लेकिन मेरी कर्मटता और मेरे कार्ये पे ये प्र जवाचित सदस्य हूँ और एक जनप्रती के जनप्रती निधी के रूप में मैंने बहुत काम किया है इस छेत्र की समस्याओं को मैं हमेशा से बड़े-बड़े मंत्रियों के पास में HRT मिनिस्टर के पास विक्रम शिला के लिए और कई सारी समस्याओं के लिए रेल के लिए इसके सेवा करने का मुझे एक ऑशर मिलेगा और मैं अब उम्मीद करती हूँ कि यहाँ की जनता मुझे आशिरवाद देगी और मुझे काम करने का एक आशर मिलेगा इसके लिए मैं आप सभी की बहुत बहुत आपारी अब ये मुझे नहीं पता मुझे ईश्वर और जनता के उपर जनता जनारधन जैसा भी मुझे समर्थन देगी मैं उसको सहर्ष स्विकार करूंगी लेकिन यही मेरी एक प्राथना है कि एक महिला को कमजोर ना समझे कि महिला जब मैं हर जगा अपनी बात को रख सकती हूं तो आपके इस छेतर का विकास करने के लिए मैं कटिबंध हूं और मुझे पर एक बार आप लोग विश्वास करके देखिये और मुझे जिता करके उस विद्वान सभा के सदन में पहुचा आईए ताकि मैं इस छेतर का विकास कर सको कि इसका कारण मैं नहीं बता सकती हूँ क्या कुछ भी हो सकता है जो कुछ लोग, मैं सभी की बात नहीं करती हूं कि सभी पार्टी के लोग ह्लेकिन पार्टी में कुछ लोग ऐसे हैं कोई कारिकरता क्या नेता नहीं बन सकता कारिकरता मजदूरी करता है जोला उठाता है धर्ना प्रदर्शन करता है श्रद्धांजली और पूंडेतिति मनाता है तो उसको भी उसका अधिकार मिलना चाहिए बाहर से आयातित नेता या कुछ इस तरह के लोग अनरगल बाते करके या अचानक से जो पार्टी में आ जाते हैं उनकों सिंबॉल मिल जाता है और वो प्रतिनिधित्व करते हैं चाहे वो बेलोग योग्य हैं या नहीं ये देखना चाहिए वो इस योग्य है या नहीं वो जनता के लिए काम करेंगे या नहीं करेंगे ये देखना चाहिए शिर् उसी प्रकार हमेरे भाई भी अपने गडवन्दन के लिए काम करेंगे नहीं चैटी के खास्ता हाल पर उन्होंने कहा कि 22 किलोमीटर की दूरी 7 दिन के अंदर ठीक हो जाएगा उन्होंने कहा कि सड़क वही है अधिकारी भी वही है नेता भी वही है जो सड़क इतने दिनों त सब्सक्राइब करने का जो तरीका है उस तरीके से हम अलग भिल्ले ढंग से राजिंती करने चाहते हैं इसलिए हमने अपनों परचावर है टिकर दिलवानें भी फल रहा है इसलिए अपने इरदली एंसे परचादा खिलके अब रही बाद जहां तक कि वह अपने सोहिमान को जोगते मेरे लिए अधिक प्रेस किनी को नहीं कि क्या लगता है चुनाओ में कैमपैनिंग करेंगे सांसद आपके साथ हम भी जिस पार्टी से जूरे हम उसे गदारी नहीं कर सकते हैं इसलिए गड़वंदन के साथ वह भी गलती नहीं करेंगे इसलिए वह मेरे लिए काम नहीं करेंगे कि लगातार आप काम भी किये हैं इसी लाके में बाई का भी चुनागी कमान आप संभाले थे लोगों का हभा यानि कि लोगों का जो चाहत है वह तो मैंने पंद्रव परस में हलका फुलका जहां है उस अवकार्द के हिसाब से मैंने उनके साथ किया है और हमको लगता है कि जब इस समय में ने उनका इतना किया है हमको साथ बहुत ज्यादा मिलेगा भाई सांसादे एनच की दुरदसा बहुत ही दैनिया है कि आज चुनावी महल में कि ये 20 किलो मेटर सभोगह सी Ms और अधिकारीय भी होई आज साथ मैने से ठीक नहीं होा रहा है då साथ दिन में ठीक होने जा झाल झाल